सर बेस्ट माइक कौन सा है, बेस्ट इंटरफेस कौन सा है, बेस्ट DAW कौन सा है, बेस्ट रूम कौन सा है, बेस्ट क्या कौन सा है। भाई थक गया हूं मैं। Hello Guys, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है शुभराज, Dream Art Records से, और आज आप देख रहे हैं मेरा second episode of 30 days 30 videos challenge, जहां पे मैं 30 वीडियोस बना रहा हूं लगातार 30 दिनों के लिए। तो मुझे एवरीडे बेसिस पे बहुत सारे DMs आते हैं, बहुत सारे मैसेज आते हैं जहाँ पे लोग मुझे पूछते हैं कि सर बेस्ट DAW कौन सा है, best microphone कौन सा है, बेस्ट ऑडियो इंटरफेस कौन सा है। और मैं लिटरली थक गया हूँ इन क्वेश्चंस से, सेम क्वेश्चंस बार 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 आने की वजह से मैं थक गया। और मैंने सोचा कि मैं इस पूरे टॉपिक को एक वीडियो में अप्रोच करूँ। और अगर आप वो ट्यूटोरियल फ्रीक्स हैं जिनको सिर्फ ट्यूटोरियल देखना होता है तो आप ये वीडियो स्किप कर सकते हैं, आप दूसरा कुछ देख सकते हैं, क्योंकि मैं इस वीडियो में कोई ट्यूटोरियल के बारे में बात नहीं करने वाला। मैं फतेह की बात करने वाला हूँ, मैं फैक्ट्स की बात करने वाला हूँ। और शायद ये आपको पसंद ना आए और शायद आपको लगे कि ये कोई मतलब की बात नहीं है, बट फैक्ट्स चेंज नहीं होते, जो सच जो है वो चेंज नहीं होता, बेशक आपको पसंद आए या ना आए। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं चाहता हूँ आप समझें कि टेक्नोलॉजी ने बहुत चीज़ों को ईजी कर दिया है हमारे लिए। पहले टेक्नोलॉजी इतनी एक्सेसिबल, इतनी चीप, इतनी इजी नहीं थी कि हर कोई अवेल कर सके या हर कोई इजीली इतने अफोर्ड कर सके टेक्नोलॉजी को। लेकिन आज के टाइम पे टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा चीप हो चुका है, बहुत ईजीली एक्सेसिबल हो चुका है, जिसकी वजह से हमारे काफ़ी सारी चीज़ें रिकॉर्डिंग प्रोसेस में, इवन इन general lifestyle में ईजी हो चुका है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि आप अपने तरीके से, अपने तरफ से आप कोई एफर्ट डालना छोड़ दे और पूरा रिलाई करें टेक्नोलॉजी के ऊपर कि वो आपके गलतियों को सुधारे। फॉर एग्जाम्पल, आप एक कंप्यूटर को जितना प्रोग्राम कर ले, आप एक कंप्यूटर को जितना कुछ भी कर ले, बट वो एज अ आर्टिस्ट वो हरकतें नहीं ले सकता। Let's say आपने सब कुछ फाइन ट्यून कर दिया, आपने सब कुछ बिल्कुल परफेक्टली टाइम पे कर दिया, बिल्कुल परफेक्टली पिच पे कर दिया, बिल्कुल सब कुछ सही है मीटर के हिसाब से, लेकिन क्या वो हरकतें ले सकता है, क्या वो मुड़कियाँ ले सकता है नुसरत फ़तेह अली खान जैसे? नहीं हो सकता, because it's a computer. आप कंप्यूटर को कभी ह्यूमन परफॉर्मेंस से ऑल्टर नहीं कर सकते, that's the fact. और मुझे लगता है टेक्नोलॉजी का ये एक बहुत बड़ा फ्लॉ है। With the growth in technology लोग प्रैक्टिस करना भूल रहे हैं, लोग मेहनत करना भूल रहे हैं। आज के टाइम पे इंक्लूडिंग मी म्यूजिशियंस इतना प्रैक्टिस नहीं करते जितना पहले के टाइम पे करते थे। पहले टाइम पे लोग अपना हार्ट एंड सोल डाल देते थे एक परफॉर्मेंस पे, एक गाने में वो जब परफॉर्म करते थे उसमें उनकी पूरी परफॉर्मेंस में उनका हार्ट एंड सोल दिखाई देता था। लेकिन आजकल ऐसा नहीं है, क्योंकि आजकल टेक्नोलॉजी आ गया है और म्यूजिशियंस डिपेंडेंट हो गए हैं टेक्नोलॉजी पे कि टेक्नोलॉजी उनकी गलतियां सुधारे। और आप लोगों ने अक्सर सुना होगा बुजुर्गों को कहते हुए कि पुराने टाइम पे गाने बनते थे। ये पार्शियली करेक्ट है क्योंकि टेक्नोलॉजी कम थी, टेक्नोलॉजी से हमारी ग्रोथ हो रही है, हमारा सब कुछ अच्छा हो रहा है, लेकिन इसके कुछ फ्लॉज भी है। आप टेक्नोलॉजी आ गई है, चीज़ें ईजी हो गई है, इसका मतलब ये नहीं कि आप मेहनत करना छोड़ दें। आपको अपने लेवल पे मेहनत करना है और टेक्नोलॉजी की आपको हेल्प लेना है अचीव करने में, कुछ थोड़ा सा एक्स्ट्रा जाने के लिए, थोड़ा सा एक्स्ट्रा माइल जाने के लिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो आप मेहनत कर रहे थे, जो आप 8 घंटे एवरीडे बेसिस पे अपने वोकल्स, अपने गिटार्स प्रैक्टिस कर रहे थे, उसको आप 4 घंटे कर दें और 4 घंटे आप कंप्यूटर में बैठे रहे। और ये जो पूरा कहने का मतलब है मेरा ये है कि आप थोड़ा सा साउंड के बारे में पढ़िए, थोड़ा सा ऑडियो के बारे में पढ़िए, थोड़ा सा नॉलेज गैदर कीजिए और सबसे बड़ी चीज़ आप प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो आप किसी टेक्नोलॉजी पे रिलाई भी मत कीजिए कि टेक्नोलॉजी आपकी गलतियां सुधारेगा। और ये बात आप कभी मत भूलिए कि किसी भी स्किल को सीखने के लिए, किसी भी क्राफ्ट को सीखने के लिए आपको टाइम देना पड़ता है, थोड़ा सा पेशेंस चाहिए आप में, और सबसे बड़ी चीज़ आपको कंसिस्टेंट बेसिस पे उसको प्रैक्टिस करना चाहिए। आप स्कूल से निकल के बेस्ट टेक्नोलॉजी लेके आप इंडस्ट्री में सबसे फाइनेस्ट नहीं बन सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे काम नहीं होता है। तो मुझे याद है किसी बंदे ने मुझे Instagram पे डीएम किया और वो रेडी था 80,000 रुपीज़ इन्वेस्ट करने में एक माइक्रोफोन के लिए, और उसने मुझे पूछा कि सर कुछ नाम बताएं जो माइक्रोफोन्स मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ इस रेंज के अंदर। तो मैंने उसको कई सारे नाम बताए, मैंने 3-4 उसको नाम बताए अलग अलग माइक्रोफोन्स के, अलग अलग कंपनीज़ के। तो उसका जो अगला क्वेश्चन था कि मुझे आप ये भी क्या आप मुझे हेल्प कर सकते हैं मेरे रूम को साउंड प्रूफ करने में, क्योंकि उनके जो नेबर्स थे वो बहुत लाउजी थे, वो बहुत शोर मचाते थे, तो उनको साउंड प्रूफ करना था अपने रूम को। तो उसके बाद मुझे एग्जैक्टली मेरे दिमाग में ये सोच आया कि अगर आपके पास एक स्पेस नहीं है, आपके पास एक बेसिक जो स्पेस होता है कि आप जहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं शांति से, आपके पास अगर ऐसा स्पेस नहीं है, आप वो 80,000 का माइक्रोफोन लेके कहाँ रिकॉर्ड करेंगे? I am sorry but ये फैक्ट है। अगर आपके पास एक डायनामिक माइक्रोफोन है, let's say आपके पास एक SM58 है, और ऐसे सिनेरियो में मेरे ख्याल से ऐसे सिनेरियो में एक SM58 much better काम करेगा rather than a U87, मेरी expensive microphones. That's the whole point. आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हमेशा एक्सपेंसिव गियर ही आपको अच्छा आउटपुट नहीं देगा। आपको टेक्नोलॉजी से ज़्यादा आपको उसके प्रिंसिपल्स के बारे में सोचना चाहिए, आपको थियरी के बारे में सोचना चाहिए कि वो एग्जैक्टली काम कैसे करता है। अगर आपको पोलर पैटर्न्स के बारे में नहीं पता तो आप एक्सपेंसिव से एक्सपेंसिव माइक्रोफोन्स लेके भी आप नॉइस पिकअप करेंगे, क्योंकि आपको बेसिक थियरी नहीं पता है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आप गियर पे इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा सा नॉलेज पे इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि नॉलेज ऐसी चीज़ है जो आपको हमेशा यूज़फुल होगी और आप हमेशा यूज़ कर सकते हैं जिसको। आप थोड़ा सा नॉलेज में इन्वेस्ट कीजिए। आप वो 80,000 का माइक्रोफोन खरीदने से अच्छा आप 8,000 का एक बुक खरीदिए जिसको आप पढ़िए और आप समझिए कि एक्चुअली रिकॉर्डिंग्स होती कैसे है, एक्चुअली music बनता कैसे है। तो जो ये सारी चीज़ें ये आपको बहुत फ्रूटफुल होने वाली है इन फ्यूचर, रेदर देन आप एक 80,000 का माइक्रोफोन ले लें और सिर्फ उसको दिखाने के लिए आप बैठ जाएं। और सबसे बड़ी चीज़ है दोस्तों, अगर माइकल जैक्सन जैसा बंदा SM58 पे रिकॉर्डिंग कर सकता है तो हम बेशक कर सकते हैं, हम ब्रिलियंट रिकॉर्ड्स निकाल सकते हैं SM58 पे। और उस टाइम पे टेक्नोलॉजी इतना इजीली एक्सेसिबल भी नहीं था, आजकल SM58 तो हर किसी के पास है। तो इस बात को ध्यान रखते हुए मैं इस वीडियो को रैप करना चाहता हूं दोस्तों। आप टेक्नोलॉजी पे फोकस मत कीजिए, अच्छी बात है आप टेक्नोलॉजी के बारे में सीखिए, आप नए नए टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़िए, लेकिन आप इतनी जल्दी इन्वेस्ट करना मत सोचिए। आप पहले सोचिए कि जो आपके पास है आप उसको मैक्सिमम तरीके से कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके पास रिसोर्सेज है आप उन पे अपना क्राफ्ट कैसे मास्टर कर सकते हैं। और जिस दिन आपको लगेगा कि आपने अपने टेक्नोलॉजी जो आपके पास अवेलेबल है उन पे आपने अपना क्राफ्ट मास्टर कर लिया, आप नेक्स्ट टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए जा सकते हैं, आप नेक्स्ट टेक्नोलॉजी के लिए रीच आउट कर सकते हैं ताकि आपकी रिकॉर्डिंग्स इंप्रूव हो। तो इसी नोट पे मैं इस वीडियो को रैप करना चाहूँगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो बेल का आइकन दबाइए। Instagram पे अगर आपने मुझे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ जाइए मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहे। और मैं मिलता हूँ आपको कल मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, साइन आउट।